उसने कंधा उचकाया और सोचा कि यह केवल उसकी कल्पना थी। वह अपने दोस्तों को इंप्रेस करने के लिए कुछ ढूंढते हुए इधर उधर घूमता रहा। अचानक उसे बाहर से जोर से चीखने की आवाज सुनाई दी। वह दौड़कर पास की खिड़की पर गया और बाहर देखा। उसने फैक्ट्री के गेट के सामने एक काले रंग की एम्बुलेंस खड़ी देखी। इसमें कोई निशान या रोशनी नहीं थी। उसने काले सूट में दो लोगों को अपने एक दोस्त को एम्बुलेंस के पीछे घसीटते हुए देखा। उसका दोस्त लात मार रहा था और संघर्ष कर रहा था, लेकिन वे दोनों काफी ताकतवर थे। उन्होंने उसे अंदर फेंक दिया और दरवाजा बंद कर लिया। विक्रम भयभीत हुआ और उसे बहुत गुस्सा भी आया। उसने फर्श से एक लोहे का पाइप पकड़ा और बाहर भाग गया। वह आदमियों पर चिल्लाया और उन पर पाइप से हमला किया, लेकिन उन्होंने विक्रम के हमले को नाकाम कर दिया और विक्रम को भी बाहों से पकड़ लिया। विक्रम के चीख पुकार को अनसुना करते हुए।